दोस्तों, फैंटेसी में ये तो बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि अगर आप 10 कॉन्टेस्ट्स खेले तो 10 में से 10 ही जीत पाए। अगर आप 5 कॉन्टेस्ट्स भी जीत जाते हैं या फिर 4 कॉन्टेस्ट्स भी जीत जाते हैं तो कैसे आप अच्छे खासे प्रॉफिट कर सकते हैं। बात करेंगे इस Video में कि कैसे हमें Investment Strategy या फिर इन्वेस्टमेंट प्लान बनाना चाहिए सारे के सारे मैचेस के लिए, सपोज एक महीने के लिए, ताकि आप अच्छे खासे प्रॉफिट ओवरऑल अर्न कर सको। इस Video में आपको क्लियरली बताया जाएगा कौन से कौन से लीग्स ज्वाइन करने हैं एंड कौन से मैचेस में कैसे लीग्स हमें खेलने चाहिए। तो थोड़ा सा डिटेल में डिस्कशन करेंगे इन्वेस्टमेंट प्लान के बारे में। आपको बस Video में आखिर तक बने रहना है दोस्त। अच्छा, शुरुआत में ही बात करेंगे आपके प्रॉब्लम्स को लेके, क्योंकि बहुत सारे दिनों से बहुत सारे भाई मेरे मुझे मैसेज किए थे कि जब आप Video बनाएंगे ना तो इन सारे टॉपिक्स को ज़रूर कवर कीजिएगा। जैसे कि कभी भी प्रॉफिट में नहीं आ पाते हैं, चाहे एक साल से खेल रहे हैं या फिर तीन साल से, प्रॉफिट नहीं हो पाता है इनका। बात करेंगे इसके बारे में। एक मैच जीतते हैं तो नेक्स्ट दो से तीन मैच बैक टू बैक हार जाते हैं और जितने भी विनिंग किए थे सारे गवा देते हैं। कैसे हम इस चीज़ से बच सकते हैं वो भी देखेंगे। कौन से मैच में hit two head, hit three head and कौन से मैच में फोर मेंबर्स खेलना चाहिए, ये कैसे समझे, मैच को देख के या फिर टीम कॉम्बिनेशन को देख के। थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे इनके बारे में। स्मॉल लीग में सही Investment Strategy क्या होने चाहिए एंड कौन से लीग्स और कौन से कॉन्टेस्ट्स खेलना चाहिए और कौन सा नहीं, वो सारे चीज़ें भी तो हम देखेंगे इस Video में। वहीं दोस्त, अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube channel को SUBSCRIBE करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, यहाँ पे एक एरो वाला बटन आपको दिखेगा ना, यहाँ पे जाएंगे, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल का ओरिजिनल लिंक्स देखने को मिल जाएगा। कोशिश कीजिएगा इन लिंक्स पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे original Telegram and Instagram channel पर जुड़ जाएँ, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं toss के बाद वहीं पे आएगा। प्लस जो वुमेन्स वर्ल्ड कप चल रहा है उसके भी मैचेस हम वहीं पे कवर कर रहे हैं। Plus England and West Indies के बीच में जो सीरीज़ शुरू होने वाले हैं उसके भी मैचेस का कवरेज आपको वहीं पे मिलेगा। ऐसे भी बहुत सारे कनाडा, फिलीपींस, बहुत सारे इंटरेस्टिंग मैचेस चल रहे हैं जिसके फाइनल टीम्स एंड अपडेट्स आपको Telegram पे ही मिलते हैं। तो दोनों जगह आपको जुड़ के रहना है, यूट्यूब पे SUBSCRIBE कर लेना है, Telegram पे जुड़ जाना है। दोस्तों, पॉइंट नंबर वन कि कभी भी प्रॉफिट नहीं हो पाता, क्योंकि आप सारे मैचेस खेलने जाते हैं, ज़्यादा कमाने के चक्कर में। ये बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। पर डे पे आपको फिक्स रखना चाहिए कि एक से दो मैचेस ही खेलने हैं। अगर Dream11 पे पर डे पाँच से छः मैचेस या फिर आठ मैचेस होते हैं, आप कोशिश करते कि उनमें से एटलीस्ट छः से सात मैचेस तो खेलने ही चाहिए, बट ये बिल्कुल भी नहीं करना है। ये आपको समझना है कि दिन में आप जितने कम मैचेस पे फोकस करेंगे उतने अच्छे बेहतर टीम कॉम्बिनेशन बना पाएंगे। अगर आप एक दिन में सात, आठ, दस मैचेस खेलने जाएंगे तो आपका फोकस बिगड़ा हुआ रहेगा। आप एक मैच में पर्टिकुलर टीम कॉम्बिनेशन बनाने में ज़्यादा अच्छे से फोकस बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। इसीलिए आपको एक दिन में एक से दो मैचेस ही मैक्सिमम खेलना चाहिए और उनमें ही ठीक-ठाक इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ऐसे नहीं कि एक दिन में सात से आठ या फिर दस मैचेस खेलें, थोड़ा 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 इन्वेस्टमेंट करें, इससे कभी भी भला नहीं होता। नोट करेंगे कि टी टेन मैचेस से आपको दूर रहना है, चाहे वो ई सी एस टी टेन हो, अभी जो विंसी प्रीमियर लीग चल रहा है टी टेन मैचेस उनसे हो, या फिर जो अबू धाबी टी टेन होता है उनसे भी आप दूरी रहिएगा, क्योंकि टी टेन मैचेस में सिर्फ दो दो ओवर्स का स्पेल होता है एक बॉलर का। अगर आप एक बॉलर को ले रहे हैं एंड ओपोनेंट किसी दूसरे बॉलर को ले रहा है, अगर आपका बॉलर काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया बट उसको ओपोनेंट के बैटर्स देख के खेल लिया, बट जो दूसरे आपके ओपोनेंट है ना, वो जो बॉलर को लाए हैं वो गलती से एक विकेट लेके गया उस दो ओवर के स्पेल में या फिर एक ओवर के स्पेल में, वो आपको हरा जाएगा एंड आपका ओपोनेंट को जीता जाएगा। तो ऐसे टी टेन मैचेस से आपको दूर रहना है। जितने छोटा फॉर्मेट होगा ना फैंटेसी के लिए उतना ही खतरा है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो इसीलिए T ten matches, hundred ball matches, इनसे आपको ज़्यादातर दूर बनाए रखना है। And T twenty, one day, ज़्यादातर टेस्ट मैचेस खेलने पे आपको फोकस करना है। दोस्तों सोचिए कि आप एक मैच में अच्छा खासा प्रिपरेशन करके जा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज लेके जा रहे हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस है कि ये वाला मैच मेरा काफ़ी अच्छा जाएगा, तो उस मैच में आपने इन्वेस्टमेंट किया, आपने खेला एंड आप जीत भी गए, तो इससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ। बट नेक्स्ट कुछ मैचेस के लिए आपका प्रिपरेशन करने का टाइम ज़्यादा नहीं मिला, तो आप क्या करेंगे, उस कॉन्फिडेंस के चक्कर में आप सीधे-सीधे बिना प्रिपरेशन किए ही इन्वेस्टमेंट कर देंगे, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। चाहे आप किसी Telegram चैनल से टीम को उठा के डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर देंगे, क्योंकि आपको लगता है लास्ट मैच में जैसे आपने विनिंग किया इस मैच में भी आप वैसे ही विनिंग कर सकते हैं बिना रिसर्च किए, बिना नॉलेज लिए। ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। किसी भी Telegram चैनल से टीम को उठाने से पहले आपको खुद को नॉलेज होना ज़रूरी है कि ये मैच कैसा होने वाला है, पिच कैसा है, हेड टू हेड रिकॉर्ड कैसा है, एटलीस्ट बेसिक नॉलेज तो ज़रूर से रखिएगा। या फिर आपको इतना पता होना चाहिए कि ये दोनों टीम्स जब जब एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं कौन से कौन से प्लेयर ज़्यादा अच्छा करते हैं, मतलब हेड टू हेड रिकॉर्ड्स जो कि मैं अपने वीडियोस में हर वक्त प्रोवाइड करता हूं। तो थोड़ा सा बेसिक नॉलेज के बिना अगर आप कॉपी पेस्ट करके टीम को देखेंगे तो कभी भी अच्छा विनिंग नहीं कर पाएंगे। एक मैच जीतेंगे तो दो से तीन मैचेस आप हार भी सकते हैं। तो धैर्य रख के खेलना है, एक दिन में ज़्यादा मैचेस को टारगेट बिल्कुल भी नहीं करना है। और अगर एक, एक मैच जीत गए तो नेक्स्ट मैच के लिए पहले प्रिपरेशन करना है, फिर ही जाके इन्वेस्टमेंट करना है। ऐसे ही फर्स्ट मैच के विनिंग को लेके नेक्स्ट मैच में इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। ये कंफ्यूजन आपके मन में काफ़ी दिनों से है कि कैसे मैच को समझे कि हेड टू हेड खेलना चाहिए इस मैच में, या फिर थ्री मेंबर्स खेले, या फिर फोर मेंबर्स लीग ज़्यादा खेले इस मैच में, या फिर ग्रैंड लीग खेलना चाहिए। बात करेंगे इसके बारे में। देखिए, अगर आप एक टीम कॉम्बिनेशन बनाते हैं किसी भी मैच का, आप देखिए उस टीम कॉम्बिनेशन में कितने प्लेयर्स आपके टीम में ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन 50% या फिर 60% से नीचे है। मतलब 20% वाले प्लेयर, 30% वाले प्लेयर या फिर 10% वाले प्लेयर आपके टीम में कितने मौजूद हैं वो पहले आप देखिए। अगर आप देखते हैं कि आपके टीम में 3 से 4 प्लेयर ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन अंडर 20%, अंडर 30% है, तो इसका मतलब आपका टीम थोड़ा सा रिस्की है। रिस्की बोले तो क्योंकि आपके ओपोनेंट के पास ज़्यादातर वैसे प्लेयर्स हैं जिनका सिलेक्शन 70%, 80%, 90% है। अगर आपके टीम में कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि ट्रम्प प्लेयर्स हैं, जैसे कि 20%, 30% सिलेक्शन वाले, या तो ये प्लेयर्स आपको एक तरफा हराएंगे या फिर एक तरफा जिताएंगे। तो इसीलिए उन सारे मैचेस में ना 3 मेंबर्स, 4 मेंबर्स, 6 मेंबर्स या फिर 11 मेंबर्स तक भी आप खेल सकते हैं उस पर्टिकुलर टीम से, अगर आप वैसे टीम कॉम्बिनेशन ट्राई कर रहे हैं। या फिर अगर आपका टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बनता है जहां पे ज़्यादातर प्लेयर्स परसेंटेज सिलेक्शन के बेसिस पे है, तो उस टाइम पे आपको हेड टू हेड ही ट्राई करना चाहिए, क्योंकि उस टीम कॉम्बिनेशन में ज़्यादा रिस्क है नहीं। दोस्तों अगर एक उदाहरण के साथ मैं इस चीज़ को आपके सामने प्रस्तुत करूं तो यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में मुशफिकुर रहीम, जिनका सिलेक्शन 29% आपको दिखेगा, ये South Africa versus Bangladesh second ODI है। अब देखिए, फर्स्ट ओडीआई के स्कोर के चक्कर में ज़्यादातर जनता इनको सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं। मैंने आपको बताया था हेड टू हेड रिकॉर्ड इनका काफ़ी अच्छा है। स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते हुए मुशफिकुर रहीम इस मैच में भी मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, इसलिए मैं इनको ज़रूर से लूँगा। लिटन दास को भी मैं ले लूँगा क्योंकि लास्ट मैच में एंड रिसेंट फॉर्म इनका काफ़ी अच्छा है। बैटिंग सेक्शन में तमीम इकबाल काफ़ी अच्छा खेले थे, हम ज़रूर से लेने का कोशिश करेंगे। डसन का रिसेंट फॉर्म एंड इनको होम ग्राउंड है, इसीलिए हम ज़रूर से लेंगे। 89% का सिलेक्शन भी है।
टेम्बा बबूमा टीम के कैप्टन है, 37 पॉइंट्स दिए थे लास्ट मैच में, ले लेंगे। अब देखिए जानेमन मलान लास्ट मैच का परफॉर्मेंस के बेसिस पे जनता इनके ऊपर ध्यान नहीं दे रहा। अगर आप डसन के जगह इनको ले लेते हैं एंड ऐसा टीम कॉम्बिनेशन बनाते हैं तब आपको 3 मेंबर्स, 4 मेंबर्स, 11 मेंबर्स, 6 मेंबर्स तक ट्राई करना चाहिए। अगर आप इस कॉम्बिनेशन के साथ ही जाते हैं जहाँ पे आप परसेंटेज सिलेक्शन के बेसिस पे टीम कॉम्बिनेशन ट्राई कर रहे हैं, वहाँ पे आपको हेड टू हेड ही ज़्यादा प्रेफर करने चाहिए। चाहे dream11 हो या फिर किसी दूसरे एप्लीकेशन पे, कौन से टाइप के कॉन्टेस्ट्स हमें ज़्यादा खेलना चाहिए, ये आपका सवाल हमेशा से रहा है। अब देखिए, मैं इस इन्वेस्टमेंट फॉर्मूला को या फिर सूत्र को हमेशा यूज़ करता हूँ। मुझे अगर एक पर्टिकुलर अमाउंट को इन्वेस्ट करना है किसी मैच में, उसका 50% मैं 3 मेंबर्स में इन्वेस्ट करता हूं जो कि सबसे ज़्यादा है, फिर 4 मेंबर्स में 25% एंड 2 मेंबर्स में 25%। जैसे कि अगर मुझे एक मैच में 1000 रुपीज़ इन्वेस्ट करना है तो पहले 500 रुपये मैं सिर्फ 3 मेंबर्स के लीग्स ज्वाइन करूंगा, बाकी 250 4 मेंबर्स में और बाकी 250 2 मेंबर्स में। वैसे ही अगर आप एक हाई इन्वेस्टर है ना, तो आप 10,000 अगर इन्वेस्ट करते हैं किसी एक मैच में तो 5,000 रुपीज़ सिर्फ और सिर्फ 3 मेंबर्स लीग ज्वाइन करने के पीछे दे दीजिएगा। फिर 2500 4 मेंबर्स में और 2500 2 मेंबर्स के लीग ज्वाइन कीजिएगा। ऐसे अगर इन्वेस्टमेंट करेंगे ना तो आपको ओवरऑल फ़ायदा मिलेगा। कैसे, नीचे पॉइंट में मैं आपको बताऊंगा। अच्छा, मैंने तो अपना काम कर दिया ये बोल के कि थाउजेंड रुपीज़ अगर आप एक मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उनमें से पाँच सौ रुपये थ्री मेंबर्स में, फिर दो सौ पचास फोर मेंबर्स में, फिर दो सौ पचास टू मेंबर्स में इन्वेस्ट कीजिएगा। एंड ऐसे ही आपको इन्वेस्टमेंट फॉर्मूला को अप्लाई करना है। बट कौन से लीग्स को कितना ज्वाइन करना है वो कौन बताएगा। अगर आप पाँच सौ रुपये को थ्री मेंबर्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और अगर आप थाउजेंड रुपीज़ किसी एक मैच में इन्वेस्ट करते हैं तो आप एक सौ पच्चीस रुपये वाला जो लीग होते हैं ना dream11 या फिर बाकी के एप्लीकेशन पे भी, वो थ्री मेंबर्स के लीग होते हैं, उनको आपको चार ज्वाइन कर लेना है। वन ट्वेंटी फाइव इंटू फोर कितने हो गए, 500 हो गए। ठीक है, यहाँ पे 120 रुपीज़ का जो हेड टू हेड लीग होता है ना दो मेंबर्स का, उनको आपको दो बार ज्वाइन कर लेना है। बाकी 89 रुपीज़ का जो फोर मेंबर्स का लीग होता है, इनको आपको तीन बार ज्वाइन करना है। कोशिश कीजिएगा इनको इन अमाउंट्स पे ही ज्वाइन करने का, तो ही आपका थाउजेंड रुपीज़ जो है ओवरऑल कवर हो जाएगा। थोड़ा बहुत ज़्यादा कम हो सकता है बट इस रेंज पे ही आ जाएगा। ठीक है, बाकी दोस्त अगर आप हाई इन्वेस्टर हैं तो ज़्यादा दिक्कत का बात है नहीं, क्योंकि अगर आप एक मैच में टेन थाउजेंड इन्वेस्ट करते हैं तो वन वन फाइव ज़ीरो रुपीज़ का जो थ्री मेंबर्स का लीग होता है वो आपको पहले तीन ज्वाइन कर लेना है, फिर वन फाइव फोर सेवन का जो थ्री मेंबर्स का लीग होता है फिर आप वो एक ज्वाइन कर सकते हैं। इससे आपका फाइव थाउजेंड कंप्लीट कवर हो जाएगा। फिर फाइव नाइन्टी रुपीज़ का जो हेड टू हेड होता है या फिर टेन मेंबर्स होता है जहाँ पे फाइव विनर्स होते हैं वो आप चार ज्वाइन कर सकते हैं। फिर एट नाइन नाइन रुपीज़ का फोर मेंबर्स का लीग आप तीन ज्वाइन कर सकते हैं।
ऐसे आपको एक मैच में टेन थाउजेंड इन्वेस्टमेंट करना है और ऐसे आपको एक मैच में थाउजेंड इन्वेस्ट करना है, ठीक है। दोस्तों आप में से बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो कि ग्रैंड लीग ऑलरेडी विन कर चुके हैं या फिर मिनी जीएल काफ़ी अच्छे तरीके से विन कर लेते हैं मेरे ही वीडियो एनालिसिस को देख के एंड उसको अच्छे से अप्लाई करके। बट आप में से कुछ भाई ऐसे भी होंगे जो कि वीडियो को अच्छे से समझ तो लेते हैं बट ग्रैंड लीग के टीम कॉम्बिनेशंस में कुछ ना कुछ खामी हो ही जाता है, या फिर कैप्टन वाइस कैप्टन में या फिर कॉम्बिनेशंस में एक दो प्लेयर कहीं ना कहीं छूट ही जाते हैं। उसके लिए आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशंस भी प्रोवाइड करूं, ये काम मैं कर सकता हूं। उसके लिए आपको ज्ञानी स्क्वाड में जुड़ जाना होगा। अब ज्ञानी स्क्वाड में आप कैसे जुड़ सकते हैं? अगर आप सच में इंटरेस्टेड है, ग्रैंड लीग में हाई इन्वेस्ट करते हैं या फिर ग्रैंड लीग को सच में टारगेट करते हैं पूरे शिद्दत से, तो हमारे साथ ज्ञानी स्क्वाड में जुड़ सकते हैं। उसके लिए आपको इंस्टाग्राम पे हमें मैसेज करके बोलना होगा कि ज्ञानी स्क्वाड में हम कैसे जुड़ सकते हैं, फिर मैं आपको फर्दर डिटेल्स उसका बता दूंगा, ठीक है। अब ऐसे इन्वेस्टमेंट करने का फ़ायदा क्या होगा, कैसे हम बेनिफिट हो सकते हैं वो भी हम देखेंगे। देखिए मैंने आपको बोला था अगर आप थाउजेंड रुपीज़ एक मैच में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो एक सौ पच्चीस रुपये वाले तीन मेंबर का लीग चार ज्वाइन करना है, एक सौ बीस वाला दो मेंबर का लीग दो ज्वाइन करना है एंड एट्टी नाइन रुपीज़ का फोर मेंबर्स का लीग तीन ज्वाइन करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको कैसे फ़ायदा हो सकता है। सपोज़ एक दिन आपका मैच उतना अच्छा नहीं गया, सिर्फ पचास परसेंट कॉन्टेस्ट ही आप जीत पाए, फिर भी आप प्रॉफिट में आ सकते हैं। कैसे? यहाँ पे 325 इंटू टू, मतलब इन चार मेंबर्स सॉरी चार लीग्स में से अगर आप दो लीग भी जीत पाते हैं थ्री मेंबर्स का, ठीक है, फिर भी आप 650 लेके जाते हैं यहाँ से। यहाँ पे एक सौ बीस रुपये का जो दो मेंबर्स का लीग होता है वो मैंने दो ज्वाइन करने को बोला था, उन दो में से अगर आप एक भी जीत पाते हैं तो आप दो सौ लेके जाते हैं। एंड जो चार मेंबर्स का लीग मैंने तीन ज्वाइन करने को बोला था, दो आप हार गए, सिर्फ एक जीत पाए तो आप थ्री हंड्रेड लेके जाते हैं। टोटल आपका विनिंग होता है वन वन फाइव ज़ीरो। आप थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्टमेंट किए थे और लेके जा रहे हैं वन वन फाइव ज़ीरो। तो अगर बुरा मैच भी हुआ, मतलब पचास परसेंट कॉन्टेस्ट अगर आप हार भी गए, फिर भी आप एक सौ पचास रुपये प्रॉफिट में ही हैं, लॉस नहीं हो रहा आपका। चाहे प्रॉफिट थोड़ा सा इस मेथड से कम हो रहा है बट मैच भी आपका उतना अच्छा नहीं गया। अगर आप इससे ज़्यादा बढ़िया मैच को जीतते हैं, मतलब सेवेंटी परसेंट कॉन्टेस्ट जीतते हैं, जैसे कि थ्री ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का चार में से तीन लीग जीत गए, यहाँ पे एक कॉन्टेस्ट जीत गए हेड टू हेड का, और फोर मेंबर्स में आप तीन में से दो कॉन्टेस्ट जीत गए, फिर आप जीतने वाले हैं वन सेवन सेवन फाइव, मतलब प्रॉफिट सेवन सेवेंटी फाइव रुपीज़ का। एक थाउजेंड रुपीज़ जो बंदा इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसके लिए एक सौ पचास रुपये का विन शायद उतना ज़्यादा मायने ना रखता हो, बट लॉस से ज़्यादा अच्छा ही होगा। एंड सेवन सेवेंटी फाइव रुपीज़ का प्रॉफिट वो काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करेगा, विश्वास रखिए।
अब दोस्तों हम में से कुछ भाई ऐसे भी हैं जो कि फोर मेंबर्स बिल्कुल भी नहीं खेलना पसंद करते हैं, जैसे कि मैं पहले था। अब देखिए यहाँ पे उनके लिए भी एक अलग सा प्लान मैं लेके आया हूँ, आप चाहे तो इसको भी अपना सकते हैं। जैसे कि एक सौ पच्चीस रुपये का जो थ्री मेंबर्स का लीग होता है ना, वो आपको पाँच ज्वाइन करने हैं। सेवेंटी सेवन रुपीज़ का थ्री मेंबर्स का जो लीग ज्वाइन करने हैं वो दो ज्वाइन करने हैं। एंड एक सौ बीस रुपये का जो हेड टू हेड होता है, मतलब कि दो मेंबर्स, वो आपको दो लीग ज्वाइन करने हैं। ऐसे आपका इन्वेस्टमेंट थाउजेंड या फिर उसके आसपास हो जाएगा, दस बीस रुपये कम ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको क्या फ़ायदा होगा, चलिए देख लेते हैं। अगर आपका पचास परसेंट भी लीग आप जीत जाते हैं और पचास परसेंट हार भी जाते हैं तो आप three twenty five into three, मतलब एक एक सौ पच्चीस रुपये का लीग जीतने पे आपको थ्री ट्वेंटी फाइव मिलते हैं। आप पाँच में से तीन जीत गए, दो हार गए। अब हेड टू हेड आप दो में से एक जीत गए और सेवेंटी सेवन रुपीज़ वाला जो लीग है ना, वो एक में से, सॉरी, दो में से एक जीत गए। तो यहाँ पे आपका टोटल विनिंग हो गया nine seventy five plus two hundred plus two hundred, मतलब वन थ्री सेवन फाइव। आपका इन्वेस्टमेंट था थाउजेंड, विनिंग हो रहा है वन थ्री सेवन फाइव। पचास परसेंट कॉन्टेस्ट्स हारने के बाद भी आप थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ प्रॉफिट में ही है। एक थाउजेंड रुपीज़ जो बंदा इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसके लिए थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ का profit is average but good enough. Next, अगर आप बहुत अच्छा मैच जाता है आपका, आप एट्टी परसेंट कॉन्टेस्ट जीत जाते हैं, आप पाँच में से चार कॉन्टेस्ट थ्री मेंबर का जीत गए, हेड टू हेड के दोनों कॉन्टेस्ट जीत गए और सेवेंटी सेवन वाला जो थ्री मेंबर्स का लीग होता है वो दो में से एक जीत पाए, ठीक है। तो यहाँ पे एक कॉन्टेस्ट आप हारे, यहाँ पे एक कॉन्टेस्ट आप हारे, फिर भी आपका काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो गया क्योंकि नाइनटीन हंड्रेड का विनिंग हो गया, आपका नौ सौ रुपये का प्रॉफिट भी आ गया। दोस्तों ऐसे ही अगर आप मॉडल को थोड़ा सा फॉलो करके धैर्य रख के इन्वेस्टमेंट करेंगे ना, तो आप काफ़ी अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। वैसे ही दोस्तों वीडियो में जो मैं आपको समझाना चाहता था, होपफुली मैं आपको समझा पाया होऊंगा कि कौन से लीग्स आपको ज़्यादा खेलने हैं, कौन से नहीं, कैसे मैचेस को टारगेट करना है, एक दिन में कितने मैचेस खेलना चाहिए कितना नहीं, कैसे पेशेंस को हम बरकरार रख सकते हैं। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। थोड़ा सा भी अगर हेल्पफुल लगे वीडियो को लाइक करके चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आईपीएल का कंप्लीट कवरेज आपको Telegram चैनल पे एंड इंस्टाग्राम पे मिलेगा एंड यूट्यूब पे वीडियोज़ आएंगे, तो यूट्यूब पे SBSCRIBE कर लेना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से Telegram एंड इंस्टाग्राम पे जुड़ना बिल्कुल भी नहीं भूलना है।